Xiaofeng की आवाज़ सुन आदुओ भी अंदर आती है और उससे लड़ने लगती है, लेकिन वो ज़्यादा देर तक उसके सामने टिक नहीं पाती। राजा भी यहाँ चेनी को देखने आता है, तभी जनरल पई भी घायल आदुओ को लेकर आते हैं जो बेहोश थे। जनरल पई अपने तरफ से उस हमलावर का पता लगाने की कोशिश करते हैं। Xiaofeng जो यहाँ चेन्नी के पास होती है वो बेहोशी में भी अपनी माँ का ही नाम ले रहा होता है, जिसे सुन उसे गलतफहमी हो जाती है और वो क्वीन को बुलाती है। क्वीन भी उससे मिलने आती है क्योंकि उसे भी चेनी की चिंता थी। आखिर क्यों ना हो, उन्होंने उसे अपने बेटे की तरह ही पाल पोस कर बड़ा किया है। उसके मुंह से माँ शब्द सुनकर वो काफ़ी इमोशनल हो जाते हैं, लेकिन उसकी गलतफहमी तो तब दूर हो जाती है जब वो उसका नहीं बल्कि अपनी सगी माँ का नाम ले रहा होता है, जिसे देख क्वीन भी दुखी हो जाती है। आदुओं की हालत भी बहुत ख़राब थी और डॉक्टर के पास भी इसका कोई इलाज नहीं होता, तो वो Gu Jian को मदद के लिए बुलाती है। Gu Jian उसे अपने इंटरनल एनर्जी से बचाता है, ये जानते हुए भी कि इसके बाद वो बच पाएगा या नहीं। आदुओ तो ठीक हो जाती है, जिसके बाद Xiaofeng Gu Jian से चेनी को भी बचाने की रिक्वेस्ट करती है। अब क्योंकि चेनी को अंदरूनी चोटें नहीं बल्कि एक्सटर्नल इंजरीज हुई थी, जिसमें उसकी इंटरनल एनर्जी भी कुछ नहीं कर सकती थी, इसीलिए वो उसे एक मेडिसिन देता है। वहां से निकलने के बाद Gu Jian बेहोश हो जाता है तो जनरल पई उसे संभालते हैं। सुबह आदुओ के होश आते ही ऑफिसर वांग उसके पास आते हैं, क्योंकि उसने लड़ते वक्त उस असासियन का चेहरा देख लिया था। वो उन्हें लिखकर बता देती है कि वो और कोई नहीं बल्कि क्वीन की पर्सनल मेड रोंगशोंग है, जिसे देख राजा रोंगशोंग को उठवाने का ऑर्डर देते हैं। अब क्योंकि उन्हें अच्छे से पता होता है कि वो मेड बिना किसी ऑर्डर के खुद से तो ये करेगी नहीं, इसीलिए उनका पूरा शक क्वीन पर जाता है और जब तक चेनी को होश नहीं आ जाता तब तक वो क्वीन को नजरबंद करते हैं। सेसे जो चेनी की हालत सुन उससे मिलने के लिए तड़प उठती है, लेकिन उसकी सजा की वजह से उसे कोई भी उससे मिलने नहीं देता। लेकिन Xiaofeng उसे चेनी से मिलने की परमिशन दे देती है, क्योंकि उसे ऐसा लगता है कि अगर सेसे चेनी के पास रुकेगी तो वो जल्दी ठीक हो जाएगा। दिन पर दिन बीत रहे थे, लेकिन चेनी को अभी भी होश नहीं आ रहा था। Xiaofeng जो उसके पास ही थी वो उसे अपनी फीलिंग्स के बारे में बताती है और उसे जल्दी उठने के लिए कहती है, क्योंकि मैं इतने जल्दी विधवा नहीं बनना चाहती। तभी चेनी को भी होश आने लगता है, जिसे देख वो फूट फूट कर रोने लगती है। सुबह जब वो आंखें खोलता है तो अपने सामने सेसे को देखता है। किंग भी उसके पास आकर उसकी तबीयत के बारे में पूछते हैं और साथ ही में उसे रोंगशोंग के बारे में भी बताते हैं। चेनी अपनी माँ का जेड पेंडेंट दिखाते हुए उन्हें सारी सच्चाई बता देता है जो उसे आंट मिंग ने बताई थी। अब क्योंकि मेड क्वीन के लिए काफ़ी लॉयल थी, इसीलिए वो उनके खिलाफ अपना मुंह नहीं खोलती। तो किंग उसे बताते हैं कि Crown Prince को पहले ही होश आ चुका है और उसने सब बता दिया है, जिसके बाद वो क्वीन के पास आकर उससे इन सब का जवाब मांगते हैं। क्वीन उनसे अपने तीस साल के रिश्ते की दुहाई मांगती है। वो अभी भी अपने गुनाह कबूल करने के लिए तैयार ही नहीं थी। वो जब देखती है कि राजा को इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा तो वो उन्हें अपने अंकल गाँव का नाम लेकर डराने लगती हैं। लेकिन किंग उससे कहते हैं कि तुम्हें क्या लगता है उनकी बेटी गाँव रुई जो प्रेग्नेंट है वो उसे छोड़कर तुम्हें सपोर्ट करेंगे जिसका अपना खुद का कोई बेटा नहीं।
वो अपने उसी तीस साल के रिश्ते के बारे में सोचकर उसे मौत की सज़ा नहीं सुनाते, बस उससे उसका क्वीन का टाइटल छीन उसे ज़िंदगी भर के लिए नज़रबंद करवा देते हैं, जहां ना तो वो किसी को देख पाएगी और ना ही किसी से बात कर पाएगी। बेचारी क्वीन अपने ही हरम में कैद हो जाते हैं। तभी चेनी वहां उनसे मिलने आता है। क्वीन उससे अपने आज तक के किए हुए गलतियों को कन्फेस करती है और साथ ही में उसे ये भी कहती है कि आखिर इतने साल मैंने तुम्हें पाल पोस कर बड़ा किया है। चेनी उनसे कहता है कि अगर आप मेरी माँ की ज़िंदगी नहीं छीनती तो ये सारी चीज़ें मेरी माँ भी मेरे लिए करती। वो उन्हें बताता है कि आपने मेरी उम्मीद को तोड़ दिया, क्योंकि मुझे लगा था कि चाहे जो हो जाए आप मुझे हार्म नहीं करेंगी। आपने बस मुझे एक कठपुतली की तरह इस्तेमाल किया, क्या कभी आपने मुझे अपना बेटा समझा है? वो आखिरी बार उनसे उसे इतने साल पाल पोस कर बड़ा करने के लिए शुक्रिया करता है और कहता है कि आज के बाद हमारे बीच के सारे रिश्ते ख़त्म। तो क्वीन भी रोने लग जाती है और इसी गम में वो अपने आप को फांसी से लटकाकर अपनी जान दे देती है। राजा को भी ये बात पता चल जाती है और वो कंसर्ट गु को याद कर रोने लग जाते हैं। चेनी भी यहाँ थोड़ा इमोशनल हो जाता है कि आखिरकार उसने अपने माँ का बदला ले लिया। क्वीन के जाने के बाद सेसे को भी उसकी सजा से बरी कर दिया जाता है। चेनी Xiaofeng से मिलने आता है लेकिन वो उसे अवॉइड कर रही होती है। तो चेनी उसे बताता है कि तुमने बेहोशी में जो कुछ भी कहा वो मैंने सब सुना, जिस पर Xiaofeng उससे सेसे की बात बताती है कि वो मैं नहीं जिसे तुम पसंद करते हो। ये कहकर वो वहाँ से चली जाती हैं। अब क्योंकि चेन्नी ठीक हो गया था तो लुक्शी और जनरल पे की शादी जो पोस्टपोन हो गई थी उसे करा दी जाती है। बेचारी मिलो। Xiaofeng जो शून्यांग से मिलने आई थी, शून्यान उसे सारा सच बता देती है कि Crown Prince उसे पसंद नहीं करते। Xiaofeng और उसके बीच अच्छी दोस्ती हो जाती है। इस बात का सेसे को पता चलते ही वो एकदम जल भुन जाती है, क्योंकि उसे ऐसा लगता है कि दोनों मिलकर कहीं उसके खिलाफ कोई साजिश न करते। इसीलिए वो अपने रिलेटेड एक तालिस्मा शून्यांग के बेड के नीचे छुपा देती है, जैसे कि शून्यान उस पर कोई जादू टोना करना चाहते हो। अब क्योंकि क्वीन नहीं थी तो फिलहाल के लिए हरम के फैसले एज अ Crown Prince चेन्नी को ही लेने पड़ते हैं। Xiaofeng शून्यांग को डिफेंड करती है लेकिन चेनी उसकी एक नहीं सुनता और वो शून्यान से उसका कंसर का टाइटल छीनकर उसे आम इंसानों की तरह जिंदगी जीने के लिए कहता है, जिस वजह से Xiaofeng और चेनी के बीच में बहस हो जाती है। तो चेनी Xiaofeng को आधे महीने के लिए कन्फाइन करता है। उसे Xiaofeng की चिंता थी, इसीलिए वो उसके लिए सारे इंतजामात भी कर देता है। उसे ये बात अच्छे से पता थी कि यह सब कुछ सेसे ने किया है, लेकिन फिर भी वो उसे कुछ नहीं कहता क्योंकि वो उसे पूरे दिल से चाहती है और सेसे ने आज तक उसके लिए बहुत कुछ किया है, इसीलिए वो उसे हर्ट नहीं करना चाहता। लेकिन इस वजह से वो बाकी लोगों को हर्ट नहीं होने दे सकता था। मिस्टर चाई ब्रॉथल की मैडम वांग को पैसे देकर सबूत की अदला बदली करवाते हैं। दरअसल मिनिस्टर गांव ने ही मिंग्यू के बारे में पता करने के लिए सबूत मंगवाए होते हैं। वो जब वो सबूत देखता है तो उसमें एक खून से भरा हुआ लेटर भी होता है।
जो अठारह साल पहले हुए हमले के बारे में दर्शाता है, जिस दिन मिनिस्टर गाओ अपनी पूरी आर्मी लेकर चेन फैमिली और गु फैमिली को खत्म करने आया था। तो मिनिस्टर गाओ भी समझ जाते हैं कि ये मिंगयुए और कोई नहीं बल्कि चेन जेंग की ही बेटी है और वो राजा के करीब भी इसलिए है ताकि वो उनसे अपने परिवार का बदला ले सके। दरअसल मिस्टर चाई ने जानबूझकर वो सबूत मिनिस्टर गाओ तक पहुंचाए थे, जिससे वो मिंगयुए को मारने की कोशिश करे और इसी बीच में वो राजा और मिनिस्टर गाओ को एक दूसरे के खिलाफ कर दे। मिंगयुए जो इस प्लानिंग के लिए अपने आप को सैक्रिफाइस करने के लिए तैयार थी, लेकिन मिस्टर चाई को उसकी चिंता हो रही थी। Gu Jian इस काम की जिम्मेदारी लेता है। Xiaofeng को जब पता चलता है कि शुनियांग ने सुसाइड कर ली है तो वो चेनी को थप्पड़ मारती है, लेकिन चेनी फिर भी उसे बिना कुछ कहे मुस्कुराते हुए वहां से चला जाता है, जिसे देख Xiaofeng और भी परेशान हो जाती है। सुबह होते ही चेनी Xiaofeng के पास आता है और उसे शुनियांग का रुमाल देता है, जो Xiaofeng ने ही शुनियांग को गिफ्ट किया था। चेनी Xiaofeng को बताता है कि शुनियांग बिल्कुल ठीक है, उसने शुनियांग को महल से बाहर एक अच्छी और नॉर्मल जिंदगी जीने के लिए आज़ाद कर दिया है, इसके लिए उसने सुसाइड का नाटक किया। तो Xiaofeng भी कुछ नहीं कहते। चेनी उसे अपना प्रॉमिस याद दिलाता है कि तुमने कहा था कि तुम मुझे ब्रोथल ले जाओगे, लेकिन Xiaofeng नहीं मानती तो चेनी उसे उसका वोल्टूथ दिखाता है और उससे कहता है कि अगर तुम मुझे वहाँ ले जाओगे तो मैं ये तुम्हें वापस लौटा दूंगा। तो Xiaofeng भी मान जाते हैं, जिसके बाद दोनों भी अपना भेष बदलकर ब्रोथल आते हैं। वो उसे मिंगयुए से मिलाने लाती है क्योंकि मिंगयुए किसी क्लाइंट को अटेंड कर रही थी। वो देखते हैं कि वो और कोई नहीं बल्कि खुद किंग है तो वो शॉक्ड हो जाती हैं। वो उन्हें बताती है कि मिंगयुए उसके दोस्त है और वो अक्सर उससे मिलने यहाँ आया करती हैं। तो राजा भी कुछ नहीं कहते। मिंगयुए को भी पता चल जाता है कि Xiaofeng Crown Prince है। Xiaofeng भी मिंगयुए से बात करने के लिए उसे अंदर ले जाती है और उससे पूछती है कि तुम जिस इंसान के बारे में बात कर रही थी क्या वो यही है। वो बस जानना चाहते थे कि क्या वो वाकई में उनके साथ खुश है। लेकिन चेनी उसे वहां से बाहर ले आता है क्योंकि वो उससे कहता है कि तुम राजा के सामने ऐसे बात नहीं कर सकती, जिस वजह से दोनों फिर से कुत्ते बिल्ली की तरह लड़ने लगते हैं। चेनी उसे उठाकर ले जा रहा होता है तभी फायरवर्क शुरू हो जाते हैं। दोनों भी रुककर उस पल को एंजॉय करते हैं और यहाँ ये दोनों भी इसी नज़ारे का आनंद ले रहे होते हैं। तभी मिस्टर चाई के प्लानिंग के अनुसार Gu Jian नकली असासियन बनकर मिंगयुए पर हमला कर देता है, जिसे देख चेनी भी उन्हें वहाँ बचाने आता है। तभी राजा के गार्ड्स भी वहाँ पहुँच जाते हैं उन्हें बचाने। तो Gu Jian राजा को अपना निशाना बना लेता है, लेकिन राजा उनसे कहता है कि तुम मेरी चिंता मत करो, अगर मैं मर भी गया तो चेनी तुम अगले राजा बनोगे। मगर चेनी जो Gu Jian को यहाँ से सेफली बाहर निकालना चाहता था, वो उस असासियन से कहता है कि तुम राजा के बदले मुझे होस्टेज बना लो। लेकिन Xiaofeng को तो उनकी प्लानिंग बिगाड़नी ही थी। वो महान बनते हुए उस असासियन से कहती है कि चेनी के बदले उसे होस्टेज बना लो। वो उसे बताती है कि राजा से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पर्सन वो है, क्योंकि वो यहाँ मैरिज अलायंस के लिए आई थी, जिससे दोनों देशों के बीच शांति बनी रहे। और अगर उससे कुछ हुआ तो ये दोनों कंट्री के लिए भी अच्छा नहीं होगा। अगर तुम मुझे होस्टेज बना लेते हो तो ये लोग तुम्हें यहाँ से सेफली जाने देंगे। तो Gu Jian का मन भी बदल जाता है और वो बिना प्लान को फॉलो किए हुए Xiaofeng को लेकर वहाँ से उड़ जाता है।
जिसे देख चेनी गुस्सा हो जाता है और Gu Jian को मारने की बात करता है। किंग यहाँ मिंगयुए की चिंता कर रहे होते हैं। तभी चेनी भी उनके पास आता है। राजा उसे बताते हैं कि Crown Prince ने ऐसा तुम्हें बचाने के लिए ही किया है, वो वाकई में तुमसे बहुत प्यार करती है। और साथ ही में उसे ये भी कहते हैं कि इस सारे इंसिडेंट की वजह से मुझे एक बात पता चली कि एक्चुअल में कौन मेरे साथ है और मुझसे लॉयल है, और उनका चेनी पर और भी विश्वास बढ़ जाता है। मिनिस्टर गाउजी से सारी बात की खबर लग चुकी थी। वो अपनी काठी दौड़ाते हुए मदद के बहाने राजा के पास आता है। जनरल पई सभी गार्ड्स के साथ Crown Prince को ढूंढने में लग जाते हैं। चेनी गुस्से में मिस्टर चाय के पास आकर Gu Jian के बारे में पूछने लगता है, लेकिन Gu Jian के बारे में मिस्टर चाय को भी कुछ पता नहीं था। Gu Jian जो यहाँ Xiaofeng को होस्टेज बनाए हुए था, वो मरने से पहले अपनी आखिरी विश में भी चेनी का ही नाम ले रहे होते हैं। तो Gu Jian उससे परेशान होकर उसे उस फॉरगेटफुल रिवर में डाल देता है, जिससे कि उसे उसकी पुरानी मेमोरीज वापस आ जाए। और इसी के साथ हमारा ये पार्ट यही खत्म होता है। अब Xiaofeng की पुरानी यादें वापस आने के बाद कहानी में कौन सा नया मोड़ आता है जानने के लिए बने रहे।